हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyan Ruchi में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम आपको फिर से दिखाएंगे gemini circus. तो देखिए, अगली वीडियो में मैंने आपको अंदर का पूरा प्रोग्राम दिखाया था और बाहर का कुछ भी नहीं दिखाया था। तो आज हम आपको बाहर का दिखा रहे हैं। तो देखिए, ये देखिए बोर्ड लगा हुआ है। रोज़ तीन शो होते हैं, पहला शो एक बजे से, दूसरा चार बजे से और तीसरा सात बजे से। तीन साल के ऊपर के बच्चे का पूरा टिकट यहाँ पर पड़ रहा है। तो आप सब लोग देखिए कि ये बाहर का नज़ारा है जहाँ पर सर्कस लगी हुई है। काफ़ी बड़ा फील्ड है जहाँ पे सर्कस लगी हुई है। देखिए सब गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। अभी सात बजे का शो चल रहा है तो हम आए हुए थे यहाँ पर घूमने। तो मैंने सोचा कि आप लोगों को यहाँ की वीडियो भी दिखा देते हैं, क्योंकि मैंने अगली बार बाहर का कुछ भी नहीं दिखाया था। तो ये बाहर का पूरा सीन है। ये सारी लाइटें लगी हुई हैं। बहुत कम लोग नज़र आ रहे हैं क्योंकि इस समय सात बजे का शो चल रहा है और सभी लोग शो देख रहे हैं। तो बाहर बहुत ज़्यादा सन्नाटा है, कोई भी दिखाई नहीं दे रहा है, बहुत कम लोग हैं। आपको सिर्फ गाड़ियां ही दिखाई दे रही होंगी। और ये देखिए कितना अच्छा डेकोरेशन हुआ है यहाँ पर, बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छे तरह से इन लोगों ने डेकोरेट किया है, जो कि देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। ये देखिए बहुत कम लोग नज़र आ रहे हैं क्योंकि अभी शो चल रहा है तो सब लोग अंदर हैं, सारी भीड़ अंदर चली गई है। अभी जब शो ख़त्म होगा तो भीड़ फिर से बाहर आएगी। तो आप लोग गाड़ियां देखकर समझ सकते हैं कि कितनी भीड़ होगी सर्कस में अंदर। ये देखिए बच्चों के झूले भी लगे हुए हैं। अभी हम आपको पास से बच्चों के झूले भी दिखाएंगे। ये गेट लगा हुआ है, गेट बना है gemini circus का। यहीं से एंट्री होती है, यहाँ से लोग अंदर जाते हैं और सर्कस देखते हैं। यहीं पर टिकट भी यहीं पे मिलता है। तो सौ, दो सौ, तीन सौ का टिकट है। सौ रुपये का भी है, दो सौ रुपये का भी है और तीन सौ रुपये का भी है। तो अभी सर्कस चलेगी कुछ दिनों तक, मुझे ऐसा लगता है कि अभी चलेगी। और ये देखिए बच्चों के झूले हैं। बच्चों को यहाँ बहुत अच्छा लगेगा, बहुत आनंद आएगा। अगर आप घुमाना चाहते हैं बच्चों को, सर्कस दिखाना चाहते हैं तो आप लोग बिल्कुल यहाँ पर आ सकते हैं और gemini circus का पूरा आनंद ले सकते हैं। बच्चे यहाँ आकर बहुत खुश होंगे। ये देखिए बच्चों का जंप करने वाला झूला भी लगा हुआ है, लेकिन सन्नाटा है इस टाइम, भीड़ बहुत कम है। और ये आगे बोट पड़ी हुई है, देख सकते हैं आप लोग। तो ये सब बच्चों के लिए ही है। बच्चे बहुत खुश होते हैं यहाँ आकर। बच्चों के लिए इन्होंने बहुत अच्छा सिस्टम बनाया है कि बच्चे अगर सर्कस नहीं देखना चाह रहे हैं तो बच्चे बाहर घूम भी सकते हैं। बच्चों को बहुत अच्छा लगेगा, बच्चे खुश हो जाएंगे। तो देख सकते हैं आप, काफ़ी दूर तक फील्ड में ये सर्कस लगी हुई है।
बहुत अच्छा लग रहा है। ये पकड़ी के पास फील्ड है, वहीं पर ये gemini circus चल रही है। तो मुझे लग रहा है धीरे धीरे ये पंद्रह बीस दिनों से चल रहा है, अभी तक ये ख़त्म नहीं हुआ है और अभी ये ख़त्म भी नहीं होगा, अभी चलेगा। अगर आप लोग यहाँ आना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं तो बिल्कुल आइए आप लोग। ये सारी चेयर लगी हुई हैं बाहर की तरफ, यहाँ पर लोग आते हैं, सेल्फी खींचते हैं, वीडियो शूट करते हैं, सब कुछ यहाँ पे लोग करते हैं, घूमते हैं, टहलते हैं। और यहाँ पर खाने पीने की दुकानें भी लगी हुई हैं, तो आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। अंदर कितनी लाइटिंग है, कितना जगमग जगमग हो रहा है। ये गेट है जहाँ से लोग अंदर जाते हैं और सामने जो गेट दिखाई दे रहे हैं वहीं से लोग वहीं पे बैठते हैं और सर्कस देखते हैं, आनंद लेते हैं। तो अंदर का मैंने पहली वीडियो में आपको दिखा दिया है सब, तो इसलिए हम अंदर का कुछ नहीं शूट करेंगे। हम आपको आज सिर्फ बाहर बाहर का ही सीन दिखाएंगे। तो ये पूरा बाहर का मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से दिखा दिया है कि कितने अच्छे से इन्होंने सजावट की हुई है यहाँ पर, कितना अच्छा लग रहा है देख के। बहुत कम लोग टहल रहे हैं। अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए हम अकेले आए हुए हैं, यहाँ पर हमारे साथ कोई नहीं है। हमारे हस्बैंड आए हुए हैं लेकिन वो थोड़ा किसी से बातचीत करने लगे हैं, तो हम आकर आप लोगों को पूरा दिखा रहे हैं। पूरा सर्कस का हम आपको बाहर का नज़ारा दिखा रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं कि कितना अच्छा लग रहा है, बिल्कुल सन्नाटा है, ठंडा ठंडा सा मौसम है। शाम के सात बजे हुए हैं, साढ़े सात का समय होगा। तो इस टाइम हम यहाँ पर टहल रहे हैं, घूम रहे हैं। और वो देखिए दुकान आपको दिखाई दे रही होगी पीछे, पॉपकॉर्न वगैरह यहाँ पर मिल जाता है, क्योंकि बच्चे कहीं घूमने आते हैं, सर्कस वर्कस देखने आते हैं तो जिद करते हैं, पॉपकॉर्न ज़रूर खाते हैं। तो इन लोगों ने यहाँ पर पूरी व्यवस्था कर रखी है, पॉपकॉर्न आपको मिल जाएगा यहाँ पर। बहुत ज़्यादा लोग नहीं हैं, बहुत कम लोग हैं, तो और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, क्योंकि ज़्यादा भीड़ होती है तो अच्छा नहीं लगता है, वीडियो शूट करने में थोड़ा सा दिक्कत होती है। तो इस टाइम बिल्कुल सन्नाटा मिल गया था हमको और हमने बहुत अच्छे से वीडियो बनाई है, आप लोगों को हमने पूरा दिखा दिया है। तो I hope ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी लगी होगी। ये देखिए हम बाहर की तरफ जा रहे हैं ये बाहर भी बहुत बड़ा सा गेट लगा है, जिसको नहीं पता है वो गेट देखकर समझ जाता है कि यहाँ पर gemini circus चल रही है, क्योंकि gemini circus का बहुत बड़ा सा बोर्ड आगे की तरफ लगा हुआ है। और ये सारा फील्ड है जहाँ पर गाड़ियाँ खड़ी होती हैं, पार्किंग बना रखी है इन लोगों ने। तो यहाँ पर पार्किंग है, फोर व्हीलर टू व्हीलर सभी तरह की गाड़ियाँ यहाँ पर खड़ी होती हैं। और ये बाहर की तरफ रोड का है नज़ारा। और ये देखिए बोर्ड बाहर भी लगा हुआ है मेन रोड पर, जिससे कि कोई बाहर से आता है तो उसको समझने में कोई दिक्कत ना हो, वो आसानी से यहाँ पर पहुँच सके। तो इसलिए यहाँ बाहर भी बहुत बड़ा सा बोर्ड लगा हुआ है। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye.